Hello friends, welcome to EduHub online classes. Friends, आज इस वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगा cet के बारे में। cet ग्रेजुएशन लेवल के मार्क्स कब तक रिलीज होंगे, उसके बाद आपका जो नई भर्ती के अंदर किस तरीके से आप, अ, जो है इनवाइट किए जाएंगे या आप पार्टिसिपेट कर पाएंगे, उसके बारे में पूरी डिटेल से जानकारी आपको प्रोवाइड कराऊंगा। अपडेट ये आया है cet के मार्क्स को लेकर कि cet स्नातक के परीक्षार्थियों के जो मार्क्स है वो इसी माह के अंत में जारी हो जाएंगे, यानी कि इसी माह मार्च 2023 के अंदर एंड तक, मार्च 2023 के एंड तक cet स्नातक परीक्षार्थियों के जो मार्क्स है वो जारी कर दिए जाएंगे। उसके बाद क्या होगा, जैसे आपके मार्क्स आ जाएंगे उसके बाद कोई भी भर्ती की जो विज्ञप्ति आएगी उसमें जिन अभ्यर्थियों ने 40% या उससे प्लस अंक प्राप्त किए हैं, 15 गुना अभ्यर्थियों का चयन कर आवेदन के योग्य माना जाएगा। यानी कि cet ग्रेजुएशन लेवल की बात कर रहा हूं, अगर आपके मार्क्स इस महीने के एंड में आ जाएंगे उसके बाद जो भी भर्ती आएगी आगे नेक्स्ट अपकमिंग भर्ती, उसमें 40% से अधिक अभ्यर्थियों को योग्य माना जाएगा। यानी कि सपोज करो कोई भी भर्ती आती है 1000 पदों पर, तो 15 गुना यानी कि 15,000 अभ्यर्थी जिनके cet के अंदर 40% से अधिक मार्क्स हैं या 40% भी है, उनको योग्य माना जाएगा। अभी तक तो बोर्ड के अंदर ये स्थिति है, ये फैसला लिया गया है। आगे कोई और अपडेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन ये मान के चलो आप cet का मार्क्स रिलीज करने के बाद 40% के जो भी अभ्यर्थी है उनको मौका जरूर मिलेगा। मतलब 40% एक मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स रखा है। अगर 40% आपके मार्क्स बनते हैं तो आपने क्वालिफाई कर लिया है, तो आप आगे की भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। Thank you.